Hello friends, welcome to my YouTube channel Eg study. तो आज की इस video में हम लोग do ank ka Guna निकालने का मज़ेदार tric सीखेंगे। तो चलिए video को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए यहाँ सबसे पहले लिखा हुआ है Guna, ठीक है। तो Guna को इंग्लिश में कहते हैं multiply, M U L T I P L Y, multiply, ठीक है। और ऐसा कहीं भी सिंबल यानी ऐसा कहीं भी चिन्ह देखिए तो समझ जाइए कि क्या करना है, Guna करना है, ठीक है। तो अब हम एक क्वेश्चन लेंगे और आप लोगों को बताएंगे कि do ank ka Guna एक line में tric से कैसे निकाला जाता है। तो देखिए ये क्वेश्चन है बारह गुने तेरह, तो इसको एक line में निकालना है तो कैसे निकालेंगे। तो देखिए सबसे पहले क्या करते हैं कि ये दोनों में Guna करेंगे और लिख देंगे, ठीक है। तो देखिए दो का पहाड़ा तीन बार पढ़ेंगे तो दो तिहाई क्या आता है छः, तो छः का यहाँ लिख दिए छः, ठीक है। इसके बाद क्या करेंगे, इसमें तिरछा तिरछी Guna करेंगे, यानी एक में तीन से Guna, ठीक है, और दो में एक से Guna, यानी ऐसे ऐसे तिरछा तिरछी Guna कर देंगे, ठीक है। और Guna कर देंगे तो देखिए क्या है, एक का पहाड़ा तीन बार पढ़ेंगे तो क्या आएगा तीन, फिर देखिए एक का पहाड़ा दो बार पढ़ेंगे तो क्या आएगा दो, और इस दोनों को जोड़ देना है Guna करके, ठीक है। तो तीन और दो को जोड़ेंगे तो क्या आ जाएगा पाँच, तो यहाँ लिख दिए पाँच बीच में, ठीक है। इसके बाद अंत में क्या करेंगे, इसको और इसको Guna करके लिखेंगे तो एक का पहाड़ा एक बार पढ़ेंगे तो एक, यानी बारह में तेरह से Guna करेंगे तो क्या आ गया एक सौ छप्पन, ठीक है। अब देखिए पुराने तरीका से भी करेंगे तो इतना ही आंसर आएगा, ठीक है। तो देखिए कैसे करते हैं, दो का पहाड़ा तीन बार पढ़ेंगे तो दो तिहाई यहाँ लिखेंगे छः, फिर देखिए एक का पहाड़ा तीन बार तो एक का पहाड़ा तीन बार पढ़ेंगे तो एक तिहाई तीन लिखेंगे, ठीक है। अब देखिए यहाँ कट कुट करेंगे, इसके बाद देखिए इससे इसमें Guna करेंगे तो दो का पहाड़ा एक बार पढ़ेंगे तो दो का पहाड़ा एक बार पढ़ेंगे तो दो एकम दो, फिर देखिए एक का पहाड़ा एक बार पढ़ेंगे तो एक का पहाड़ा एक बार पढ़ेंगे तो क्या आएगा एक। अब इसको जोड़ेंगे तो देखिए जोड़ेंगे तो क्या होगा, छः के नीचे कुछ भी नहीं हो तो क्या लिखेंगे छः, दो और तीन को जोड़ेंगे, दो और तीन को तो क्या आएगा पाँच, और देखिए एक के ऊपर कुछ भी नहीं हो तो क्या लिखेंगे एक। तो देखिए एक सौ छप्पन ऐसे भी आया था और एक सौ छप्पन ऐसे भी आ गया, ठीक है। तो ये है एक line में निकालने का tric. तो एक और हम क्वेश्चन लेते हैं और आप लोगों को बताते हैं कि कैसे निकाला जाता है। अब देखिए ये क्वेश्चन ले लिए हैं तो इसको करना है, वो जो था ऊपर वाले वो बिना हासिल का था, इसमें हासिल आएगा। देखिए क्या है, आठ का पहाड़ा तीन बार, यानी इसमें इससे पहले करते हैं तो आठ का पहाड़ा तीन बार पढ़ेंगे तो आठ तिरी के क्या आ गया चौबीस, तो चौबीस का लिख दिए चार, ठीक है। हासिल क्या आ गया? दो, तो यहाँ दो लिख लेंगे। इसके बाद क्या करते हैं, तिरछा तिरछी Guna, यानी इसमें इससे और इसमें इससे, ठीक है, और दोनों को क्या कर देते हैं, जोड़ करके लिख देते हैं। तो देखिए क्या करेंगे, पाँच का पहाड़ा तीन बार पढ़े तो पाँच का पहाड़ा तीन बार पढ़ेंगे तो क्या आएगा, पंद्रह। फिर देखिए आठ का पहाड़ा दो बार पढ़ेंगे तो आठ दूनी के क्या आएगा, सोलह, ठीक है। इसको जोड़ देंगे तो जोड़ेंगे तो आ जाएगा छः और पाँच ग्यारह का एक, हासिल एक, एक और एक दो और एक हासिल वाला तो तीन, इकतीस आ गया। और दो पहले से इसका हासिल था तो इसमें दो जोड़ दिए तो देखिए क्या आ गया, तैंतीस आ गया, ठीक है। तो तैंतीस का यहाँ लिखेंगे क्या, तीन, यहाँ तैंतीस का तीन लिख दिए। अब क्या बच गया हासिल मेरे पास, तीन, ठीक है। इसके बाद देखिए इसमें इससे Guna करेंगे और इसको हासिल को जोड़कर और लिख देंगे तो देखिए क्या है, पाँच दूनी दस और हासिल तीन, तो दस और तीन क्या होगा, तेरह, तो आ गया क्या, तेरह सौ चौंतीस, ठीक है। और आप पुराने विधि के द्वारा भी करेंगे तो इतना ही आंसर आएगा, ठीक है। तो एक और क्वेश्चन लेते हैं और आप लोगों को बताते हैं और अच्छे से। अब देखिए इस क्वेश्चन को बनाना है तो इसके लिए भी क्या करेंगे, सेम तरीका है, इसमें इससे पहले Guna करेंगे, ठीक है। यानी जब भी do ank ka Guna हो तो पहले वाले में Guna करके और लिख देंगे। तो आठ का पहाड़ा पांच बार पढ़ेंगे तो आठ पचे होता है चालीस, तो चालीस का यहाँ लिखेंगे क्या, जीरो, हासिल क्या आ गया मेरे पास, चार। फिर देखिए इसमें तिरछा तिरछी Guna, यानी चार में पाँच से आठ में एक से, तो देखिए चार में पाँच से करेंगे तो चार पचे क्या आ गया, बीस। फिर देखिए आठ में एक से करेंगे तो क्या आ गया, आठ, और इसको जोड़ देंगे, यानी इसमें इसमें Guna करके और जोड़ देंगे, यानी बीच वाले दोनों को Guna करेंगे तिरछा तिरछी और जोड़ देंगे। इसको जोड़ेंगे तो देखिए क्या है, जीरो में आठ जोड़ेंगे तो आठ, दो के नीचे कुछ भी नहीं है तो क्या लिखेंगे, दो, तो ये आ गया अट्ठाईस, और इसका हासिल मेरे पास चार था तो इसमें चार जोड़ देंगे तो देखिए क्या आएगा, आठ और चार बारह के दो, हासिल एक, दो और एक तीन, यानी बत्तीस आ गया। तो बत्तीस का यहाँ क्या लिखेंगे, दो, हासिल फिर क्या आया मेरे पास, तीन, तो यहाँ लिख लिए तीन। अब देखिए चार में एक से Guna करेंगे, यानी इसमें इससे Guna कर लेंगे और हासिल को जोड़कर लिख देंगे, तो चार का पहाड़ा एक बार पढ़ेंगे तो चार, और हासिल तीन जोड़ेंगे तो चार और तीन सात, तो क्या आ गया आंसर, सात सौ बीस। और आप पुराने विधि के द्वारा भी करेंगे तो इतना ही आंसर आएगा। तो ये था हमारा short tric do अंक को Guna का। तो आशा करते हैं कि वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। तो कृपया चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को शेयर करें। धन्यवाद।